हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा है कि आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ कद्दू और लोबिया की सब्जी। तो कद्दू में कोई कोई चने भी डाल देते हैं, कभी कद्दू में चने की दाल की डाल देते हैं। तो जो भी आप मिक्स करते हो कद्दू में तो वो बहुत अच्छा बनता है। कद्दू और पेठा ऐसे ही बनता है, महाराष्ट्र में उसको काशी फल बोलते हैं। तो काट लिए थे चौकोर चौकोर और दो तीन आज मैं प्याज डाल रही हूँ। वैसे भी मैं बिना प्याज का बनाती हूँ, खाली कद्दू की सब्जी बनती है तो बिना प्याज की भी अच्छी लगती है, लहसुन मिर्ची का तड़के देके। लेकिन आज मैं लोबिया डाली हूँ तो इसके वजह से छोटे छोटे तीन प्याज थे तो तीन प्याज, अदरक, लहसुन, मिर्ची सब काट के रख दिए। तो इसको कूटना नहीं है, बारीक नहीं करना है, बड़े बड़े ही काट दिए हैं क्योंकि प्याज में अच्छी लगती है कद्दू के साथ ये। तो पहले तेल डाल दिए, सरसों का तेल दो तीन चम्मच डाल दिए अंदाजे से। फिर उसमें पाँच फोड़न का तड़का दिए। उसमें देखिए सौंफ है, मेथी है, राई है और जीरा है, तो पांच चीज़ का मिला के उसको पचफोड़न बोलते हैं। तो इससे आपका वात पित्त अगर रहता है शरीर में तो वो वो भी उसमें भी असर होता है, वो ठीक हो जाता है। तो उसे कद्दू की सब्जी कितने को नुकसान करता है, तो इसलिए डालने से पाचन तंत्र सही रहता है। फिर लहसुन डाल दिए, मिर्ची डाल दिए, फिर प्याज, उसके बाद सब सारा प्याज उसमें डाल दो। सारा प्याज डाल के उसको थोड़ा पिंक पिंक हो जाए, जले ना, पिंक पिंक हो जाए तो ज़्यादा आंच में नहीं बनाना है, थोड़ा आंच कम ही कर देना, गैस का फ्लेम कम कर देना। और हल्दी, मिर्ची और मसाला में थोड़ा सा पानी डाल दिए थे। तो वैसे पानी डाल देंगे दोस्तों ना तो वो जलने का डर नहीं रहेगा। तो देखिए प्याज अच्छे से हो गई है, अब इसमें मसाला डाल देंगे। गुलाबी गुलाबी हो गया, तेल छोड़ दिया प्याज, तो उसमें जो मसाला घोर के रखे थे वो मसाला उसमें डाल दो। अब ज़्यादा मसाला, बहुत ज़्यादा मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है, तो अपने हिसाब से, ज़्यादा स्पाइसी खाते हैं तो मिर्ची ज़्यादा कर दो, तो अपने हिसाब से मिर्ची और नमक तो अपने हिसाब से ही डालते हैं लोग। तो ये हो गया। फिर इसमें टमाटर कटे थे, टमाटर भी डाल दिए, क्योंकि लोबिया थी इसके वजह से टमाटर भी डाल देते, नहीं तो कद्दू की सब्जी में अगर सूखी कद्दू की सब्जी बनानी है तो उसमें लहसुन मिर्चा का तड़का रहता है, प्याज, अरे ये टमाटर और प्याज नहीं डालते हैं। वैसे भी बनाते हैं तो बहुत अच्छा बनता है। मैं तो सूखी भी बनाई हूँ, सूखी का भी रेसिपी डालूंगी आपको। अब देखिए अब मसाला हो गया, उसमें लोबिया और कद्दू जो काट रखे थे वो डाल दिए।
उसके दो दो मिनट चला के फिर उसमें थोड़ा पानी डाल दिए। तो लोबिया तो मैं भीगा ही है, उसको उबाले नहीं है तो इसलिए उसमें थोड़ा पानी डाल दिए कि लोबिया अच्छी तरह हो जाए। तो देखिए दोस्तों, दो सीटी बज गई थी, दो सीटी में देखिए बहुत अच्छी सब्ज़ी बन गई है। तो अब धनिया का पत्ता गार्निश के लिए डाल दीजिए। और ये ये रेसिपी आपको कैसी लगी, ऐसे बना करके देखिए, अगर अच्छी लगेगी तो लाइक और सब्सक्राइब करिए करिएगा।
दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you.